नमस्कार दौस्टो स्वागत है आपका एक बार फिर। वीडियो टुटोरियल में मैं हूँ आपका दोस्त परवी नाना और आजके इस वीडियो में दोस्तो हम बात करेंगे किस थरीके से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं trading view के थुरू हमारी platform का इस्तमाल करके तो हमारी platform का नाम है दोस्तो algocrab और algocrab एक bridge tool है जिसकी मदद से आप bridging कर सकते हैं अपने trading platform और अपने charting platform के साथ तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि trading view आजकल बहुत ज़्यादा demand में है बहुत सारे लोग trading view को यूज करते हैं इवन brokers भी जो हैं वो trading view के charts को अपने trading platform पर दिखाते हैं इसलिए क्योंकि ये काफी ज़्यादा सरल है काफी ज़्यादा आसान है और साथ ही साथ इसमें काफी सारे pre indicators आपको मिल जाते हैं तो अगर आप भी trading view को यूज करते हैं या फिर आप अपने broker पर trading view का chart यूज करते हैं तो आज कि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप अपनी strategy को automate कर सकते हैं हमारे platform का इस्तमाल करके वीडियो बहुत ही ज़्यादा interesting होने वाला है तो मैं सबी से request करूंगा कि बिना skip करे हुए video को देखें क्योंकि अगर आप video को skip करते हैं तो में भी chances हो सकते हैं कि आप कुछ न कुछ skip कर देंगे क्योंकि जारा का सारा process जो है वो technical process है और इसको आपको बड़े ही ध्यान से देखना है तो चलिए video को शुरू करते हैं लेकर उससे पहले जो वीवर्स पहली बार में वीडियो देख रहे हैं मैं उनसे request करूंगा कि वो चैनल को subscribe ज़रूर कर दीजिए और like और comment करके बताए कि ये video कैसा लगा क्योंकि आपके likes और comments हमें प्रोटसाहित करते हैं और भी ज़्यादा अच्छे अच्छे videos बनाने के लिए तो चलिए दोस्तों अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं सबसे पहले आपको क्या करना होगा सबसे पहले आपका एक account होना चाहिए हमारे platform के अंदर जो की है algocrab.com तो सबसे पहले आपको algocrab.com पर जाना है और वहाँ पर एक account open करना है तो जैसे ही आप account open करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके की detail मांगेगा sign up करने के लिए वो details आपको fill करनी है mobile number डाल के send OTP का button प्रेस करना है उसके बाद OTP आपके mobile पर आएगा उसको click करके verify कर देना फिर पास already account है तो मैं login कर रहा हूँ और login करके आपको बागी की चीज़ें दिखा रहा हूँ तो दोस्तों जैसे ही आप account को login करते हैं आपको कुछ इस तरीके की detail दिखाए देती है यहाँ पर हमारी कुछ predefined strategies available है जिनको आप इस्तमाल कर सकते हैं अगर आपको technical analysis नहीं आती या फिर आप कोई chart use नहीं करते तो जैसे कि आज का video charts के बारे में है तो मैं आपको charting के बारे में ही बताऊँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने trading view भी खुला हुआ है यह trading view का chart है और यह हमारा platform है तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा सबसे पहले आपको authentication के tab में जाकर अपने broker को link करना है broker को link करने का process इसलिए करना होता है क्योंकि इसको जब तक आप link नहीं करेंगे मैंने अपना client ID, password और TOTP यहाँ पर put किया है आप भी कोई भी broker यहाँ पर use कर सकते हैं बहुत सारे brokers हमारे platform पर आपको देखने को मिल जाएंगे तो जिस भी broker में आपका account है वो आप detail डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर update के button को press करेंगे उसके बाद आपको get access token के button को press करना है तो जैसे ही आप get access token के button को press करेंगे यह page redirect होके आपको एक दूसरे page पर लेक के जाएगा जैसे ही आप इस page पर वापस आ जाते हैं इसका मतलब आपका token successfully आ गया अब आप क्या कर सकते हैं Valided token पर click करके देख सकते हैं आपका token valid है या नहीं है जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा है कि token is valid का toast आपको यहाँ पर देखने को मिला था तो इसका मतलब हमारा token valid है और हमारा broker यहाँ पर आपका आराम से link हो गया है तो यह था पहला process जो आपको करना है linking का broker linking का दूसरा process है आपको trading view में किस तरीके से script लगानी है तो trading view के बारे में दोस्तों मैं बताता हूं कि trading view को अगर आप use करना चाहें तो आप free में भी use कर सकते हैं लेकिन अगर आप algo trading करने जाएंगे यानि कि आप algo या automatic trading के लिए जाएंगे तो आपको trading view का pro subscription लेना अनिवार है अगर आपका pro subscription नहीं है तो फिर आप automatic trading नहीं कर पाएंगे pro subscription के अगर charges की बात करूं तो वो 14 से 15 डॉलर के आसपास होता है और यह काफी सारी sales चलाते रहते हैं जिसमें की आप इनको सस्ते दामों पर भी ले सकते हैं अगर आप 6 महीने या एक साल का subscription लेते हैं तो यह अच्छा खासा आपको discount देते हैं जिसमें की 50-60% off भी आपको मिल सकता है तो आप इनकी website पर जाकर pro subscription purchase कर सकते हैं तो सबसे पहला process मैं आपको बताया था कि AlgoCrap पर जाकर आपको अपना account link करना है दूसरा process है आपको इसका pro subscription खरीदना है इसके बाद हमें क्या करना होगा इसके बाद हमें अपने indicators डाउनलोड करने होंगे जो कि हमारे platform पर हमने यहां पर दिखाए हुए हैं तो indicators की अगर मैं बात करूँ तो आपको यहां पर bridge tool में जाना है और universal bridge पर जाना है तो universal bridge पर जब आप जाएंगे तो आपको यह trading view के indicators यहां पर दिखाए देंगे 6 free indicators हैं जिनको आप हमारे platform के थुरू use कर सकते हो और इन indicators को trading view की language में pine script कहा जाता है तो यह pine script जो है इनको आपको copy करके paste करना है एक एक करके आप कर सकते हैं या फिर अगर आप single किसी indicator को इसको इस्तमाल करना चाहते हैं तो सीधा उसको भी copy कर सकते हैं copy करने का process बहुत आसान है आपको यहाँ पर get code पर click करना है उसके बाद इस तरीके से code खुलेगा आपको इसको Ctrl A करके Ctrl C करना है जिससे कि यह पूरा code copy हो जाएगा अब आपको जाना है trading view पर आपको open पर click करना है यहाँ पर आपको पूछेगा क्या करना है तो यहाँ पर create new indicator का बटन आ रहा है इस पर click करेंगे इस तरीके से data आएगा यहाँ पर आप Ctrl A करके Ctrl V कर दिजिए सारा का सारा पेस्ट कर दिजिए पेस्ट करने के बाद आप इसको save करेंगे आप इसको जो भी नाम देना चाहिए जैसे यहाँ पर आ रहा है यहाँ इस तरीके से नाम दे सकते हैं तो यह आपको ट्रेडिंग व्यू में जाके save हो गया अब आपको क्या करना है अब आपको automatic trading start करने है त तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कि शाम के पांच बजे हैं तो अभी NSE का market तो open नहीं है तो मैं आपको MCX के symbol पे यहाँ पर trading करके दिखाता हूँ आपको silver का देखना है तो यहाँ पर देखिए आप silver future आ रहा है silver future पर आपको click करना है time frame कोई भी आप लगा सकते हो मैं यहाँ पर one minute लगा रहा हूँ क्योंकि मुझे आपको जल्दी से trade करके देखाना होगा कि trade आने के बाद किस तरीके से perform करेगा तो इसलिए मैं यहाँ प आपका December future आ रहा है उसके बाद July future आ रहा है उसके बाद March future आ रहा है तो आप यहाँ पर March future में trade करना है तो आप यहाँ पर March future आपने select कर लिया quantity में आपने one डाल दिया ठीक है MIS normal जो भी आपको करना है वो आप यहाँ से set कर सकते है limit order market order whatever you want to do आप यहाँ पर set करेंगे उसक इसके बाद आपको start पर click करना है इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आप इस तरीके से आपको यह symbol बना हुआ दिख रहा है इसमें दो चीज़े आ रही है user की और एक instrument की यह दोनों चीज़े हमारे लिए बहुत important है और इनको हम आगे जाके trading view में डालेंगे ठीक है तो तो क्योंकि मुझे आपको fast trade करके दिखाना है तो मैं इस setting को fast कर रहा हूँ अगर आप यहाँ पर target stop loss भी लगाना चाहते हैं यहाँ आप चाहते है 50 point का target रहे या 50 point का stop loss रहे तो वह भी आप set कर सकते हूँ अब यह मांग रहा है user की और instrument की यह आपको हमारे platform पर मिलेगी यहाँ से आपको copy करना यूजर की को और उसके बाद आपको यहाँ पर आके paste कर देना और इसको भी आके यहाँ पर paste करने के बाद आपको ok कर देना अब यहाँ पर सारी की सारी setting हो गई है अब हमें चिरफ last setting क क्रियेट करना अलर्ट फिकल अलट करने का यहां पर बटन आता है इसको क्लिक कर सकते हैं जब क्लिक करेंगे यहां पर आपको असे ड्रॉपड और में healthy dog रॉप सिलेक्ट करना है यहां पर आपको सिलेक्ट करना है once per bar close चीक है उसके बाद यहां पर webhook URL आता है यह वेbhook URL को आपको एनेबल इस तरीके से करना और यहां पर एक URL पेस्ट करना है जो URL आपको एल्गो क्रहब पर यहां पर मिलेगा यह आप देख सकते वेbhook URL for trading view ब्रोकर लिखाओ आपको इसे copy करने पर trading view में आके आपको control A करके इसको paste कर देना है ठीक है यह पेस्ट करने के बाद आप इस alert को अगर कुछ नाम दे सकते हो तो दे लो जैसे मालीज़े आप यहां पे लिख दिया silver alert ठीक है तो यह आप silver का alert है ऐसे आप अलग-अलग कर सकते हो तो जो भी आप alert करोगे उस alert के इसाफ से यह trading करना शुरू कर देगा अब यह silver का alert है मैंने इसको create कर दिया अब इसको create करने के बाद आप देखेंगे यहां पर यह alert आ और यह active दिखा रहा है अब हमें क्या करना है अपने इसको start कर देना है symbol को अभी हमने symbol को start कर द तो ठीक है दोस्तों यहां पर आपने देखा कि एक alert आ गया और अब हम जाएंगे अपने trading platform पर यहां पर trade history का button है इस पर press करेंगे तो आप देख सकते हैं कि silver 23rd March future का एक मेरा trade हो गया और यह मुझे broker की तरफ से order ID भी मिल गया है यह हमारा trade हो गया अगर हम आप trade को देखना चाहते हैं तो हम यहां पर broker panel में जाके order book में देख सकते हैं order book में देख रहे हो आप यहां पर दिखा रहा फेल क्योंकि इसके लिए जो margin चाहिए है वह हमारे fund में account में available नहीं है इसके लिए trade fail हो गया लेकिन आपका trade properly गया है क्योंकि broker आपको broker यहां पर आप देख सकते है broker ने आपको यहां पर एक order ID दिया है तो यह order ID मिलने का मतलब है कि successfully trade आपके broker panel पर गया है ठीक है यह था process की किस तरीके से आपको automatic trading करनी है आप copy paste किस तरीके से कर सकते हैं बहुत ही आसान है आप वीडियो को दुबारा से देख सकते हैं अगर आपको एक बार में समझनी आय लेकिन आप nifty bank nifty का data देख सकते हैं तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं इन सबको alert को भी बंद कर देता हूं ठीक है और अगर आपको trading करना है options में तो वो किस तरीके से कर पाएंगे तो उसके लिए आपको क्या करना है यहां पर आपको symbol लगाना निफ्टी का अब ही मैं alert आने पर किस तरीके से trade करेगा वो मैं आपको live market में दिखाऊंगा लेकिन मैं आपको setting बता रहा हूं आप करके खुछ से भी कर सकते हो तो यह मैंने निफ्टी का चार्ट लगा है यह निफ्टी का चार्ट आप देख सकते हो एक मिनिट का चार्ट है यह इसमें अगर मुझ ब्रिज में जाना और यहां पर उपर की साइट आप देखेंगे universal ब्रिज लिखा आपको universal ब्रिज पे select कर देना अब यहां पर एक चीज़ों लिखे writing और normal अगर आप option बायर हैं तो आपको normal की साइट रखना है अगर आप option राइटिंग करते हैं तो आपको writing की side करना है ठी निफ्टी करना है निफ्टी में कौन से contract में trade करना है जैसे weekly करना है तो आप 01 लिखेंगे और December लिखेंगे क्योंकि December 1st की अभी expiry है इसकी तो यह लिख दी है आपने यह लिखने के बाद quantity डालेंगे quantity में ध्यान रखना है आपको इस तरीके से multiple में लिखना है 50 100 अगर जैसे 50 होता है इसका अब यहां पर आपको इसको save कर देना है जैसी आप save करेंगे तो इस तरीके से यह दो detail आगई same आपको करना है और कुछ नहीं करना है इसको start कर देना है और यहां पर आके आपको इसकी जो यहां पर मैंने setting में जाके जो डाली थी ना user की instrument की वो यहां पर आपको paste कर देनी है और उसके बाद alert create कर देना है जिस way में मैंने किया था अब यह ऐसा करने से क्या करेगा जब आप इसको start कर देंगे तो यह क्या करेगा जैसे भी निफ्टी में signal आएगा तो उस वक्त पर निफ्टी का जो भी price चल रहा हो जैसे अभी 18600 चल रहा है त और sell का signal आने पर 18600 की put को buy करेगा तो इस तरीके से यह add the money करेगा अगर आप चाहते है add the money नहीं करके आप जो है out of the money या फिर आप चाहते हैं कि in the money करना तो भी जब आप सिंबल create करते हैं तो यहाँ पर आपको option देखने को मिलेगा otm का आप देख सकते otm का और item का इसमें पहली बार registration करते हैं तो आपको 6 दिन का free trial मिलता है हमारी website की तरफ से तो आप उस 6 दिन के free trial में live trading भी कर सकते है paper trading भी कर सकते हैं और check कर सकते हैं किस तरीके से performance देता है हमारा platform अगर आपने already trial लिया हुआ है और आपका trial expire हो गया है तब भी आप हमें नीचे दिये हुए numbers पर call कर सकते हैं हम आपको extend करके दे देंगे universal bridge का trial और आप indicators लगा के check कर पाएंगे लेकिन सबसे important चीज़ यह है कि जब आप अगर trading view से करना चाहते हैं तो आपको trading view का paid subscription लेना बहुत जादा ज़रूरी है वहीं यहाँ पर आपको AlgoCrab का paid subscription है वो भी मिलेगा वो 800 रुपी create करते हो ना तो जैसे हम empty four bridge के through करते हैं तो उसमें क्या होता है कि हमें empty four चला के रखना पड़ता है पूरा दिन या फिर हम VPS लेते हैं और VPS में डालते हैं तो अगर आप VPS लेके करना चाहते हो तो VPS लेक कर सकते हो otherwise अगर आप trading view use करते हैं तो आपको VPS लेने की ज़रू करते हो ना तो वह alert जो वह काम करता रहता है बेशक आप trading view को बंद कर दो या उसको close कर दो पूरा window तब तक वह काम करता ही रहता है जब तक कि आप इसके alert को pause नहीं करेंगे या फिर delete नहीं करेंगे या तो stop नहीं करेंगे तो जब तक वह alert चलता रहेगा आपका trade automatically होता रह अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like कीजिएगा comment कीजिएगा और share कीजिएगा अपने दोस्तों को साथ जो भी trading view में काम करते हैं तो चलिए दोस्तों मिलता हूं अगले वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care and happy trading